जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे, NewsClick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे।
नमस्कार, बोल के लब आजाद हैं तेरे, मैं AbhisarSharma. आजाद भारत के इतिहास में मैंने कई सरकारें देखी दोस्तों, मगर इतनी बेहुदा, इतनी निकम्मी और इतनी बेशर्म सरकार मैंने आज तक नहीं देखी। देश के सामने क्या चुनौती है? कोरोना। पिछले एक साल से आपके पास पूरा मौका था कोरोना को लेकर प्लानिंग करने का। आपने की प्लानिंग? आपने नहीं की प्लानिंग। आप किस बात की प्लानिंग कर रहे हैं मैं आपको बताता हूं। कल की खबर देखिए दोस्तों, आज तक की खबर है, हेडलाइन देखिए, उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव से पहले BJP आरएसएस का महामंथन, प्रधानमंत्री मोदी, AmitShah भी रहे मौजूद। और ये देखिए तस्वीरें, AmitShah, J. P. Nadda और प्रधानमंत्री NarendraModi की खबर क्या कहती है, पहले मैं आपको वो पढ़ के सुनाना चाहता हूं और उसके बाद मैं उसकी चर्चा करूंगा। उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी अपनी चुनावी रणनीति तैयार कर रही है। उत्तर प्रदेश को लेकर संगठन के वरिष्ठ नेताओं का मंथन जारी है। इस अहम बैठक में प्रधानमंत्री मोदी, गृह मंत्री AmitShah, J. P. Nadda, संगठन मंत्री Sunil Bansal के साथ साथ संघ के सर कार्यवाह दत्तात्रेय होसबोले भी रविवार को गंभीर मंत्रणा कर रहे थे। यानी कि आरएसएस से लेकर BJP से लेकर प्रधानमंत्री NarendraModi खुद मौजूद हैं इस बैठक में। अभी आठ महीने बाकी हैं उत्तर प्रदेश चुनावों को। आप देख रहे हैं दोस्तों प्लानिंग किस तरह की हो रही है। चुनाव आते हैं तो प्लानिंग क्या गजब की होती है। उसी तरह से पश्चिम बंगाल के चुनावों में प्लानिंग उसी वक्त से शुरू हो गई थी जब से ये, ये लोकसभा का चुनाव जीत गए थे। और यही नहीं, आपको याद होगा लोकसभा चुनावों से पहले एक रैली में प्रधानमंत्री NarendraModi ने क्या कहा था कि मेरे साथ तृणमूल कांग्रेस के 40 नेता जो हैं संपर्क में हैं, जैसे ही हमारी सरकार बनेगी ये लोग पार्टी छोड़कर आ जाएंगे। मगर आप देख सकते हैं उस तरह की प्लानिंग हो रही थी पश्चिम बंगाल को लेकर। दो साल पहले से ये लोग प्लानिंग कर रहे थे और उसी तरह से उत्तर प्रदेश में देखिए। आज मैं सरकार से सवाल पूछना चाहता हूं। मैं आपको बतलाना चाहूंगा दोस्तों, आपके स्क्रीन पर यह आंकड़ा है। यह आंकड़ा क्या कहता है? पिछले 24 घंटों में चार हजार चार सौ चौवन मौतें हुई हैं। यह एक दिन में मृतकों का रिकॉर्ड है, चार हजार चार सौ चौवन मौतें, और यह सिर्फ ऑफिशियल डाटा है। मैं योगी सरकार और मोदी सरकार से पूछना चाहता हूं, आपकी प्राथमिकताएं क्या हैं? मृतकों का आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है, कम नहीं हो रहा है। और सबसे बड़ी बात, यह खबर न सिर्फ बिहार की है बल्कि उत्तर प्रदेश की है। सबसे पहले देखिए यह खबर, फतेहपुर उत्तर प्रदेश की खबर है आपके स्क्रीन पर।
फतेहपुर के गांव में बुखार से 100 लोगों की मौत। ललौली में 10 अप्रैल को बुखार और सांस फूलने से हुई थी पहली मौत। गांव वाले तो यह भी नहीं जानते कि उनकी मौत कोरोना से हो रही है। दोस्तों, यह है उत्तर प्रदेश की हालत, और जो हालत अब मैं आपको बिहार की दिखाने वाला हूं वो सिहरन पैदा करने वाली है। खबर आपकी स्क्रीन पर, दैनिक भास्कर की खबर है। इसकी जो हेडलाइन है वो क्या कहती है? आरा के कुल्हड़िया गांव की पिचानवे प्रतिशत आबादी में कोरोना के लक्षण, गांव में ना जांच हुई और ना ही लगा है टीका। अब तक 100 लोगों की मौत, मगर पीएचसी में दिन में सोती मिली महिला डॉक्टर्स, शो कॉज नोटिस जारी किया गया। आज गांव में कोरोना का एक ज्वालामुखी फट रहा है, लगातार आंकड़े बढ़ रहे हैं, मगर मैं ये जानना चाहता हूं, क्या आप इस सरकार को कहीं पर उस तरह की प्लानिंग करते दिखाई दे रहे हैं, देख रहे हैं? और उत्तर प्रदेश को देखिए, इनकी प्लानिंग जारी है। और यही नहीं, मैं आपसे एक और सवाल पूछता हूं, इस सरकार को ना गांव की परवाह है और ना किसानों की परवाह है। मैं आपको क्यों बताता हूं, क्योंकि कल एक पुराने लेटर का की याद दिलाते हुए विपक्ष के नेताओं ने एक बार फिर से खत लिखा है। और ये खत किस किसने लिखा है आपकी स्क्रीन पर: सोनिया गांधी, एच डी देवेगौड़ा, शरद पवार, ममता बनर्जी, उद्धव ठाकरे, एम के स्टालिन, हेमंत सोरेन। इन्होंने क्या लिखा है यह मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। हमने 26 मई 2021 को साहसिक और शांतिपूर्ण किसान संघर्ष के 6 महीने पूरे होने पर संयुक्त किसान मोर्चा द्वारा देशव्यापी विरोध दिवस मनाने के आह्वान का समर्थन करते हैं हम। 12 मई 2021 को हमने संयुक्त रूप से प्रधानमंत्री NarendraModi को यह कहते हुए पत्र लिखा था, हमारे लाखों अन्नदाताओं को महामारी का शिकार होने से बचाने के लिए कृषि कानूनों को निरस्त करें ताकि वे भारत के लोगों का पेट भरने के लिए अन्न का उत्पादन जारी रख सकें। विपक्ष ने आज से 2 हफ्ते पहले आपको लेटर लिखा था कि आप कृषि के कानून वापस लीजिए, क्योंकि देखिए किसान के साथ आपका जो समझौता हुआ था, आप 1.5 साल के लिए तैयार थे। अब भी वो किसान गाजीपुर में बैठा हुआ है, अब भी वो बैठा हुआ है दिल्ली की बॉर्डर पर, और वहां पर लगातार कोरोना बम फटने का डर बना हुआ है। और मैं जानता हूं इस सरकार के चाटुकार क्या कहेंगे, वो किसान वापस क्यों नहीं चले जाते? आप सही कह रहे हैं, मेरा भी यह मानना है कि मेरे किसान भाई बंधुओं को, बहनों को वापस चले जाना चाहिए और अपनी जान के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। मगर मैं आपसे पूछना चाहता हूं, हर बार आप जो है विपक्ष पर ही इसका दोष क्यों मढ़ते हैं? जिम्मेदारी हमेशा किसान आंदोलनकारियों के कंधे पर होगी, सरकार कुछ नहीं करेगी। पहली बात, सरकार ने उन्हें रामलीला मैदान में आंदोलन करने की इजाजत नहीं दी। यही नतीजा है कि वो लोग छिटके हुए हैं, अलग-अलग जगहों पर आंदोलन कर रहे हैं। अगर तुमने रामलीला मैदान में उन्हें दिया होता तो वहीं पर वो रहते, अगर वहां पर कोई कोरोना का मरीज निकल के आता तो उसका इलाज भी होता। यह आपने किया नहीं।
इस हालात पर काबू करने की जिम्मेदारी सिर्फ और सिर्फ सरकार की है। इसलिए मैं भी विपक्ष की उस मांग का समर्थन करता हूं कि कृषि के जो काले कानून हैं उनको आप वापस लीजिए। नंबर एक, किसानों की जान के साथ मत खेलिए। आप फिर यह प्रमाणित कर रहे हैं कि ना आपको किसान की परवाह है, ना आपको गांव की परवाह है। गांव की मैंने आपको मिसाल दी, बिहार और उत्तर प्रदेश दोनों जगह पे। मैं जानता हूं कि योगी सरकार अब जाकर कुछ कदम उठा रही है, मगर वहां पर भी जोर पूरी तरह से प्रचार पर है। और प्रधानमंत्री क्या करते हैं दोस्तों, मैं आपको इनका एक पुराना बयान सुनाना चाहता हूं। प्रधानमंत्री यहां पर यह कह रहे हैं कि मैं ना रोता हूं ना रुलाता हूं। सुनिए वो क्या कह रहे हैं पहले।
कुछ लोगों का स्वभाव होता है रोते रहना। न मेरा रोने में विश्वास है, न रुलाने में विश्वास है।
हकीकत यह है मोदी जी कि जब भी आप मुश्किल में होते हैं आप अपने आंसुओं का सहारा लेते हैं। नोटबंदी के दौरान मैं आपकी रुदाली नहीं भूला, याद है कि जो भी चौराहा हो बता देना मैं वहां पहुंच जाऊंगा, मैंने देश के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी है। फिर जब आप अपने पुलिस वाले लोगों के लिए बात कर रहे थे वहां पर आपकी रुदाली, मैं वो भी नहीं भूला। फिर अभी हाल में जब आपने कहा कि मैं कोरोना में जो मारे जा रहे हैं लोग उनके परिवार का दर्द समझता हूं, मैं आपकी उस रुदाली को भी नहीं भूला हूं। मगर फिर आपने पहले क्यों कहा कि मैं ना खुद रोता हूं ना दूसरों को नहीं रुलाता हूं? दूसरे तो रो रहे हैं ना, गांव वाले रो रहे हैं, देश का मध्यम वर्गीय परिवार रो रहा है, किसान रो रहा है, और आप क्या कर रहे हैं? जैसे कि मैंने कार्यक्रम की शुरुआत में दिखाया, फिर से देखिए आपके सामने, फिर से देखिए कि प्रधानमंत्री NarendraModi की अध्यक्षता में उत्तर प्रदेश के चुनावों की तैयारी चल रही है। और कैसी तैयारी चल रही है मैं आपको बताता हूं। आपकी स्क्रीन पर यह खबर, इस खबर के मायनों को समझिए दोस्तों। बाराबंकी में 17 मई को एक मस्जिद को तोड़ दिया गया, यह बताकर कि वो अवैध है। वायर की एक खबर क्या कहती है, मैं पहली दो पंक्तियां पढ़ के सुनाना चाहता हूं। Two days ago on Monday, May 17, a mosque in the central Uttar Pradesh town of Barabanki was demolished by the administration in defiance of an order of the Allahabad High Court. Allahabad High Court का आदेश था, बावजूद इसके बाराबंकी की इस मस्जिद को तोड़ दिया गया। देखिए, मैं इस, इस बहस में पढ़ना ही नहीं चाहता हूं कि वो अवैध थी या नहीं थी। एक ऐसे वक्त जब देश कोरोना संकट का सामना कर रहा है, आपने एक आध्यात्म और धर्म के प्रतीक को तोड़ दिया। नतीजा क्या हुआ? लोग सड़कों पर आ गए। कोरोना काल में क्या आप लोगों को भड़का रहे हैं, मुसलमानों को भड़का रहे हैं? अब यह तस्वीर देखिए दोस्तों, 18 साल का फैसल, लॉकडाउन के दौरान वो फल सब्जी बेच रहा था, मार दिया इसे पुलिस वालों ने, जान से मार दिया इस मासूम को।
कुछ पुलिस वाले सस्पेंड हुए हैं, मगर सस्पेंशन से क्या होता है? और इन दोनों खबरों में निशाने पर कौन है आप मुझे बताइए। एक तरफ मस्जिद, एक तरफ एक मुसलमान, उसकी सिर पर मारा गया, इस बेरहमी से मारा गया है कि खुद पुलिस कह रही है कि उसकी हार्ट अटैक से मौत हो गई। यही मैंने हाथरस में भी देखा था, जब पूरा का पूरा जो इनका तंत्र था, योगी प्रशासन था, वो बलात्कार और हत्या जो पीड़ित का जो परिवार था उसके खिलाफ हो गया था। इनके law and order ADG Prashant तो बोल रहे थे कि बलात्कार हुआ ही नहीं। फिर बाद में सीबीआई ने कहा था कि नहीं हुआ है। बाद में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इन्हें फटकार लगाई थी कि अगर आपकी बेटी के साथ यही होता तो क्या आप देर रात जिस तरह से आपने हाथरस की पीड़िता का शव जला दिया, आप क्या उसी तरह से उसका भी शव जला देते? मगर वो जो दो घटनाएं मैं आपको क्यों बता रहा हूं, इन दोनों में निशाने पर मुसलमान है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि कहीं इसके जरिए कोई ऐसी सियासत तो नहीं खेली जा रही जो इस वक्त हम नहीं देख रहे हैं? क्योंकि देखिए, कोरोना को हैंडल करने में योगी सरकार पूरी तरह से नाकाम रही है। आप चाहे जितना भी प्रचार करिए, चाहे आप एनटीपीसी के गेस्ट हाउस में अपने पालतू पत्रकारों को बुलाकर जितनी भी घुट्टी पिलाइए, आप हैंडल नहीं कर पाए, आपने कोई प्लानिंग नहीं की। मगर मुझे अब लग रहा है कि इन दो घटनाओं के जरिए फैसल की मौत और बाराबंकी में कोरोना काल में मस्जिद का गिराया जाना, आप लोग फिर से मुसलमानों को टारगेट कर रहे हैं और उसके जरिए चुनावों में हिंदू मुस्लिम करना चाहते हैं। क्योंकि देखिए, बड़े-बड़े जो फिलोसफर हैं वो भी कह दे, कह गए हैं कि धर्म एक किस्म का नशा है और धर्म के नाम पर अगर आप एक समुदाय विशेष को दबा कुचला पीड़ित बता दें कि अगर हम सत्ता से चले गए तो मुगलों का तुम पर राज हो जाएगा, तो जाहिर सी बात है वो वोट हासिल करने का सबसे आसान रास्ता है। और आज एक मैं भविष्यवाणी करना चाहता हूं दोस्तों, अभी आठ महीने बचे हैं उत्तर प्रदेश के चुनावों में, मैं दावे के साथ कह सकता हूं अब धीरे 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 जैसे जैसे कोरोना को लेकर हालात काबू में आएंगे, ये लोग क्या करने वाले हैं, खासकर न्यूज चैनल्स, ये लोग फिर से सांप्रदायिक तौर पर जो सेंसिटिव प्रोग्राम्स हैं वो करना शुरू कर देंगे, भड़काऊ कार्यक्रम करना शुरू कर देंगे, समाज के अंदर अफरा तफरी पैदा करने वाले कार्यक्रम शुरू कर देंगे, हिंदू और मुसलमानों में फिर बंटवारा पैदा करने वाले शो शुरू कर देंगे। मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं और मेरा यह दावा आधारित है इन दो खबरों पर जो इस वक्त आपकी स्क्रीन पर हैं, फैसल की पुलिस द्वारा हत्या और दूसरी तरफ बाराबंकी में एक मस्जिद को गिराया जाना।
फिर से वही जो है नैरेटिव, वही संवाद जो है न्यूज चैनल्स पे शुरू हो जाएगा, मैं दावे के साथ कह सकता हूं। मगर यह सरकार दूसरी तरफ कोरोना के लेकर कोई प्लानिंग नहीं करेगी। तीसरी बार आपके स्क्रीन पर प्रधानमंत्री NarendraModi ने कल रविवार को बैठक बुलाई उत्तर प्रदेश के ऊपर। The joke is not on the NarendraModi government, the joke is on you. आप जो इस देश की जनता है, मजाक आपके साथ हो रहा है। आपके बच्चे, आपकी पत्नी, आपके पति, आपके बुजुर्ग ऑक्सीजन की कमी की वजह से, सरकार के मिसमैनेजमेंट की वजह से, सरकार की खराब प्लानिंग की वजह से उनकी मौत हो रही है। और जब चुनाव आता है, सरकार चुनाव को लेकर अपनी जिम्मेदारी से बिल्कुल नहीं बचती है, पहले से प्लानिंग शुरू कर दी। और न सिर्फ प्लानिंग कर दी, मगर आप देख रहे हैं जो घटनाक्रम जिसका जिक्र मैं बार बार कर रहा हूं, उस घटनाक्रम के जरिए फिर से समाज के अंदर उसी तरह का दोहराव पैदा करना। बताइए ना, जो बात मैं आपको बता रहा हूं, क्या वो गलत है? क्या वो गलत है? दोस्तों, हम तो इसी तरह से आपके मुद्दे उठाते रहेंगे। मैं जानता हूं कि आप मेरी बातें आप में से कई लोगों को बहुत बुरी लगती हैं, वो मैं कमेंट सेक्शन में देख लेता हूं, कई लोग आप लोग बहुत गालियां भी देते हैं, मगर मेरा जो दायित्व है ना, दो चीजों के प्रति है। पहला, बतौर पत्रकार मेरे पेशे के प्रति, दूसरा, इस देश का सिटीजन होने के नाते अपने देश के प्रति। क्योंकि अगर इन मुद्दों पर हमारा फोकस नहीं होगा, अगर सरकार को हम जवाबदेह नहीं बनाएंगे, तो सरकार आपके प्रति जवाबदेह नहीं होगी, आपके लिए काम नहीं करेगी। और जब आपके लिए काम नहीं करेगी और फिर आपको इसी तरह धर्म में भटका कर रखेगी, तो आप जो है ना यहां से पैदल हो जाएंगे। आप लोग ज़ॉम्बीज बनते जा रहे हैं। ज़ॉम्बीज समझते हैं, वो फिल्में होती हैं हॉलीवुड की, इंसान मर जाता है उसके बाद वो फिर भी वो जिंदा रहता है लाश की तरह, और दूसरों की लाश को खाता है या दूसरों को खाता है चीर चीर कर। आप उस तरह के ज़ॉम्बीज बनते जा रहे हैं। इस देश में हर चैनल आज की तारीख में रेडियो रवांडा हो चुका है, जिसके अंदर दूसरे धर्म के प्रति एक गंदा प्रचार चलता है। जो लोग इस सरकार से सवाल करते हैं उनके खिलाफ गंदा और घटिया प्रचार चलता है, और समाज को हम तोफाड़ करने का प्रयास लगातार करते रहेंगे। और सबसे दुख की बात क्या है दोस्तों, इन न्यूज चैनल्स में पिछले पांच या छह महीनों में, पिछले एक या दो महीनों में इनके कई पत्रकार मारे गए हैं, कई एंकर्स मारे गए हैं। वो एंकर भी मारे गए हैं कोरोना की वजह से जो अपने प्राइम टाइम पर जहर उगलते थे, झूठी खबरें चलाते थे। आज वो भी जिंदा नहीं है, फिर भी इन चैनल्स को अकल नहीं आएगी। फिर भी इसी तरह से ये लोग हमको बांटते रहेंगे, फिर भी ये लोग सत्ता पक्ष के इस प्रोपेगेंडा का पर्दाफाश नहीं करेंगे। मगर न्यूज क्लिक में हम अपनी जिम्मेदारी से पीछे नहीं हटने वाले हैं। ये मेरा दावा है आपको, ये मेरा वादा है आपको।